वाम दलों का दो दशक के बाद जो सूखा है संसद में, वो खत्म होने के कगार पर है। पहली बार महागठबंधन की इस इंडिया गठबंधन में वाम दल साथ में चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी है और इस बार उम्मीद ये महा महागठबंधन के नेता, वाम दल के नेता लगा रहे हैं कि संसद में इस बार लाल झंडा लहराएगा। बिहार में दो दशक का सूखा खत्म करने का इंतजार वामदल के नेताओं को लंबे समय से रहा है। उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद चुनावों में बिहार से वामदल का कोई प्रत्याशी संसद नहीं पहुंचा। इस बार सियासी फिजा कुछ अलग अलग सी दिखाई पड़ रही है, रंग बदले बदले से नजर आ रहे हैं। चुनाव के मैदान में उतरने वाले राजद, वामदल, कांग्रेस के साथ पूरी तरीके से एकजुटता उम्मीदवारों में दिख रही है। इस कारण वामदल को उम्मीद है कि 2024 का चुनाव उनके झोली में कुछ ना कुछ देकर जाएगा। एक वक्त था जब वामदलों की उपस्थिति राज्य के हर इलाके में हुआ करती थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी हर सीट पर मुकाबले में रहती थी। भाकपा छह बार जहानाबाद, बेगूसराय, बलिया और मधुबनी के मतदाताओं की पसंद रही है, जबकि नालंदा, पटना के साथ पूरा मगध, मोतिहारी, शाहाबाद की राजनीतिक भूमि भी पार्टी के लिए काफी उर्वरक रही है। बेगूसराय को तो बिहार का लेनिनग्राद कहा जाता था। सुनील मुखर्जी, जगन्नाथ सरकार, इंद्रजीत सिन्हा, चंद्रशेखर सिंह, योगेंद्र शर्मा, भोगेंद्र भोगेंद्र झा, चतुरानंद मिश्र, रामअवतार शास्त्री, राजकुमार पूर्वे, अंबिका प्रसाद, विजय यादव, रामाश्रय प्रसाद, शत्रुघ्न प्रसाद सिंह जैसे नेताओं ने वाम की विचारधारा को बिहार में मजबूत किया। पार्टी के विभाजन और कुछ राजनीतिक समीकरण में बदलाव के बाद उसकी स्थिति कमजोर हुई। पार्टी 1970 से लेकर 75 के दशक में कांग्रेस के साथ समझौता किया। फिर भाकपा ने 2014 में जेडीयू के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ा, तब भी सफलता नहीं मिली। उन्नीस सौ सड़सठ में भाकपा से टूटकर बनी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी भी भागलपुर, नवादा, समस्तीपुर, सारण, मधुबनी जैसे इलाके में अच्छा प्रभाव डालती रही। नवादा से दो बार और भागलपुर से एक बार पार्टी प्रत्याशी जीते। प्रेमदीप दो बार नवादा से सांसद बने तो उन्नीस सौ निन्यानवे में अंतिम बार भागलपुर से सुबोध राय सांसद बने। भाकपा माले ने हाल के दिनों में बिहार में मजबूत उपस्थिति दर्ज कराई है। उन्नीस सौ नवासी के लोकसभा चुनाव में आईपीएफ के बैनर तले आरा संसदीय सीट से रामेश्वर प्रसाद चुनाव जीते थे। तब भाकपा माले सीधे तौर पर संसदीय राजनीति में नहीं उतरी थी। उसके बाद माले ने सिवान, आरा, जहानाबाद, काराकाट समेत अन्य सीटों पर चुनाव लड़ा, पर सफलता नहीं मिली। साल 2015 से वाम दलों का तीनों धड़ा महागठबंधन के साथ है। राजद कांग्रेस के साथ तालमेल कर चुनाव मैदान में। भाकपा ने बेगूसराय और माकपा ने खगड़िया से प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं।
माले से राजद की बातचीत अंतिम चरण में है। तीनों वामदल फिर से अपनी जमीन मजबूत करने में जुटे हुए हैं। राजद को लेकर कहा जाता है कि राजद ने पहले वामदल का वजूद ही कम कर दिया और अब उसे मजबूत करने में जुटे हैं। राजद के उदय से पहले 90 के दशक के अंत तक बिहार में वामपंथी दलों की मजबूती सड़क से लेकर सदन तक दिखाई देती थी। भाकपा किंग मेकर की हैसियत रखती थी। बाद के दिनों में लालू प्रसाद यादव ने वामदल को तगड़ी चोट दी। उनके कई विधायक को राजद में शामिल कर लिया। ऐसे में उनके अस्तित्व पर खतरा मंडराने लगा। दरअसल दोनों की राजनीतिक जमीन एक ही है। दोनों सामाजिक न्याय की बात करते हैं। कम्युनिस्ट पार्टियां भी पिछड़े दलितों मुसलमानों के वोट पर आधारित है। राजद ने इसी को अपना वोट बैंक बनाया। अब भाजपा की मजबूती ने वामदलों को राजद के नजदीक ला दिया है। भाकपा को 28 सालों का इंतजार रहा। भाकपा बिहार में अंतिम बार उन्नीस सौ छियानवे में तीन संसदीय सीट मधुबनी, बलिया और जहानाबाद जीती थी। वैसे लोकसभा चुनाव में उसका सबसे शानदार प्रदर्शन उन्नीस सौ इक्यानवे में रहा, जब पार्टी ने आठ सीटें जीती थी। जहानाबाद, बेगूसराय, नालंदा, पटना, मधुबनी, मोतिहारी, मुंगेर, जनाधार वाले इलाके रहे। जहानाबाद से छह, नालंदा से तीन और पटना से तीन, मधुबनी और जयनगर से छह, बेगूसराय और बलिया से छह, केसरिया से दो बार, मोतिहारी से दो, जमुई और औरंगाबाद से एक एक बार पार्टी के उम्मीदवारों की जीत मिली है। एकीकृत यानी जब बिहार और झारखंड एक साथ था तब बिहार में जमशेदपुर में उन्नीस सौ बासठ में जीत दर्ज की थी। सड़सठ और इकहत्तर में पांच पांच सीटें जीत करने वाली भाकपा इस साल 28 सालों के बाद फिर से क्या रंग बिखर पाएगी? क्या लोकसभा चुनाव के नतीजे जब सामने आएंगे तो लाल झंडे की गूंज, लाल झंडे की धमक और लाल झंडे वाले नेताओं के नारे संसद में गूंजेगी? इसकी उम्मीद खूब लगाई जा रही है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.